हार्ट अटेक, हार्ट अटेक सुनते ही लोग डर जाते हैं हार्ट अटेक एक ऐसी बीमारी है जिसकी वज़ा से करोड़ों लोग मारे जा रहे हैं तो आज की इस वीडियो में मैं आपको हार्ट अटेक से बचने के 10 उपाई बताऊंगा तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले हम बात कर लेते हैं खान पान की क्योंकि हर बीमारी का कारण खान पान ही होता है मासाहारी चीज़े ना खाना जैसे कि चिकन, मटन, बीफ, अंडा, मचली इन में सबसे ज़्यादा कोलेस्टरॉल पाया जाता है जो हमारे नसों के अंदर जाकर जमने लगते हैं और इसी के कारण ही पलाक डिपोजीसन होता है और पलाक डिपोजीसन के वज़ा से ही हार्ट अटेक आते हैं और इसी के वज़ा से ही बहुत सारी हार्ट अटेक से लेटेड बीमारी होती है तो अगर आप भी हार्ट अटेक से हमेशा के लिए बचना चाहते हैं तो मासाहारी चीजे कम से कम खाएं और अगर आप अंडा रोज खाते हैं तो उसके पीले वाले हिस्से निकाल कर ही खाएं वाईली फुड ना खाना ज्यादा तला भूंजा खाना खाना भी हार्ट अटेक का कारान बन सकता है ज्यादा तेल वाला खाना खाने से हमारे सरीर में मोटापा बढ़ता है और इसमें कॉलिस्ट्रॉल भी पाया जाता है जो हमारे लिए कितना खतरनाक है वो जान चुके हैं तो हार्ट अटेक से बचने के लिए तेल का सेवन कम से कम करें रोज इक्सरसाइज करना अगर आप भी हार्ट अटेक से बचना चाते हैं तो कम से कम 30 मिनट इक्सरसाइज जरूर करें इक्सरसाइज हमारे सरीर के लिए अच्छा माना जाता है ये तो सभी जानते हैं लेकिन ये heart को और भी ज्यादा फाइदा पहुंचाता है जब हम exercise करते हैं तो oxygen level हमारी body का बढ़ जाता है तो जब oxygen level बढ़ जाता है तो खून के साथ oxygen पूरी body में घूमता है इससे circulatory system अच्छा होता है और जो हमारे नसों के अंदर पलाग deposition होता है वो ज़्यादा oxygen का लेबल होने से हमारी नसों से साफ हो जाती है अस्ट्रेस तनाव ना लेना आज कल हर व्यक्ति टेंसन तनाव से गरसित है चाहे वो तनाव किसी भी कारण से हो जब भी कोई व्यक्ति एस्ट्रेस से गुजर रहा होता है तो उसके body के अंदर कुछ hormones release होते हैं और उन hormones का सीधा परभाव हमारे heart पर पड़ता है प्यार प्यार का होना जिन्दगी में बहुत जरूरी है अगर आप एक healthy heart चाते हैं तो उसका प्यार से बहुत बड़ा connection है प्यार का मतलब आपके अच्छे relationship होनी चाहिए प्यार किसे से भी हो सकता है चाहे उँ आपके family member हो, friends हो या पेट हो सकता है जब हम अच्छे relationship में होते हैं तब हमारे body के अंदर कुछ hormones release होता है जिससे की हमारा health पर बहुत अच्छा परभाव पड़ता है खुस रहना खुस रहना हमारे health के लिए काफी अच्छा माना जाता है एक research के अनुसार पता चला है कि जो heart attack के patient होते हैं उन्हें खुस रहने से 50% heart attack होने की chances कम हो जाती है तो अगर आपके घर में भी heart attack का patient है तो उन्हें खुस रखने की कोशिस करें तो ये थी कुछ चीजे जीन हैं आपको हमेशा ध्यान रखनी चाहिए So I hope आपको विडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करे और मेरे चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe जरूर करे और अगर आपके मन में कोई सवाल है तो नीचे comment box में comment जरूर करे